सेम फली की सब्ज़ी तो आपने बहुत बनाया होगा, लेकिन आज बनाइए इस न्यू ट्रिक से, न्यू तरीके से, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो बिना देर किए चलिए बनाते हैं। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ एक बैगन। बैगन बड़ा है तो इसे काट करके हम आधा ले लेंगे। इसके आधे भाग को चलिए मैं काट लेती हूँ इस तरह से। चूँकि यह बैगन काफ़ी बड़ा है तो इस तरह से आपके पास छोटे हो तो वो ले सकते हैं या बड़े हो तो इस तरह से काट लें। और अब इसे इस तरह से काट लेंगे। इसे चार भाग करेंगे आधे भाग को, और फिर उस चार भाग को भी इस तरह से टुकड़ों में काट लेंगे। ज़्यादा मोटा नहीं और ज़्यादा पतला या छोटा भी नहीं करेंगे, इतना ही रखेंगे ताकि ये अच्छा लगे खाने में या देखने में। और अब मैं ले रही हूँ यहाँ पे देखिए मटर छील लिया है हमने और एक टमाटर। तो अब हम सेम की फली को लिए हैं और इसे इस तरह से दोनों साइड से इसके पतली वाली जो होती है ना सोन, इसको हटा लेंगे और इस तरह से चेक कर लेंगे, क्योंकि कई बार इसमें कीड़े होते हैं अंदर, तो अच्छे से चेक करके इसे अच्छे से धो करके बनाएं। और मटर को ले लें। अब टमाटर को भी काट लेते हैं इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में। और अब लेंगे हम प्याज, और ये चूँकि बड़ा प्याज है, देखिए मैंने बड़ा साइज का प्याज लिया है, और इसे भी इस तरह से पूरा काट लेंगे। तो इस तरह से सारे प्याज को काट लें, पूरे प्याज को। और गैस पे चढ़ाएंगे कढ़ाई और इसमें थोड़ा सा तेल डाल करके प्याज को भूनेंगे। फिर उसमें एक मिर्च डाल दें, हरी मिर्च, और इसे भी भून लें। प्याज को सॉफ्ट करनी है हमें, तो इस तरह से इसे भून लेंगे तेल में। और अब यहीं पे डाल देंगे टमाटर, और टमाटर, प्याज, मिर्च, इन सबको अच्छे से भून लें। देखिए इस तरह से पूरे अच्छा से सॉफ्ट हो गया है ये। भूनते हुए थोड़ी देर और भूनेंगे और अब इसे हम निकाल लेंगे किसी बर्तन में, और निकाल करके इसकी फाइन पेस्ट बना लें। वापस से जिस कढ़ाई में हमने टमाटर भुने तो उसी में तेल डाल लें और आधा चम्मच पंच फोरन डालेंगे। फिर उसमें डाल दें साबुत धनिया, और ये जब थोड़ा तड़क जाए तो इसमें डाल देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट या कूट कर जैसे भी हो आप ले सकते हैं, और पाँच से चार से पाँच साबुत लहसुन की कलियाँ छील करके डाल लें। बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। और जो पेस्ट बना रखे हैं ना टमाटर, प्याज और हरी मिर्च का, उसे डाल करके अब इसे अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे। इसे इस तरह से चलाते हुए तब तक पका लें, एक मिनट तक इसे पका लेंगे जब तक कि ये तेल ना छोड़ने लग जाए। और इस तरह से देखिए अब ये तेल भी छोड़ने लगा है अच्छे से। थोड़ा सा और पका लेंगे इसे।
और अब यहीं पे जाएगा आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच मसाला, फिर एक आधे चम्मच से थोड़ा कम लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर बहुत बढ़िया आता है तो ये डाल लीजिएगा। और अब जिस मिक्सर ग्राइंडर जार में हमने पेस्ट बनाए थे उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके उसमें जो पेस्ट लगी है उसे मैं डालकर मिला के थोड़ा सा और डाल लेंगे, इसमें पका लेंगे। जब ये तेल छोड़ने लग जाए पेस्ट से भी तो अब इस स्टेज पे डाल दें मटर और मटर को भी डाल करके एक मिनट तक इस तरह से पका लेंगे ताकि मटर भी थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। जब मटर सॉफ्ट हो जाए इसमें डाल दें नमक स्वाद अनुसार। जब नमक डाल देंगे तो यह सॉफ्ट तो थोड़ा हो गया है, जब मटर डालेंगे तो अच्छे से थोड़ा गल भी जाएगा। और मटर को नमक डाल करके मटर को पेस्ट के साथ चलाते हुए पंद्रह से बीस सेकेंड और पका लें। फिर उसमें डाल देंगे sem की फली और बैगन कटा हुआ और इसे डाल करके इस तरह से अच्छे से चलाते हुए अच्छे से मिला लेंगे मसाले के साथ। जब मसालों में ये अच्छे से मिल जाए इस तरह से चलाते हुए तो अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी और फिर से इसे चलाएंगे। और इस तरह से देखिए कितना सुंदर सब्जी दिख रहा है हमारा। और अब और पानी हम इसमें ऐड कर देंगे जितना कि हमें इसको पकाने में लगेगा। पर से जब हम पानी वानी डाल लें तब डाल लें इसमें गरम मसाला, कोई भी गरम मसाला ले सकते हैं आप। ये आधे चम्मच से थोड़ा कम है, उसे डाल करके सब्जी में अच्छे से मिला लें। और जितनी पानी आपको चाहिए, जितनी ग्रेवी चाहिए या सूखी चाहिए, उसके हिसाब से आप पानी डाल लें, ऐड कर सकते हैं पानी। तो हमें ग्रेवी चाहिए तो मैं थोड़ा ज़्यादा पानी डाली हूँ। और इस तरह से ढक करके इसे जब तक कि ये खोल जाए तीन से चार मिनट, चार से पाँच मिनट, तीन से चार मिनट पका लेंगे। तीन से चार मिनट बाद देखिए कितना अच्छा बहुत ही बढ़िया हो गया है। थोड़ी देर और पका लेती हूँ क्योंकि थोड़ा सा सब्जी कच्चा था, हमने चेक किया तो एक मिनट और पका लेते हैं। और एक मिनट बाद देखिए कितना बढ़िया ग्रेवी हमारा सब्जी बनकर रेडी हो चुका है। तो अब लास्ट में इसमें धनिया डाल करके गैस की फ्लेम बंद कर दे। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक से और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।